हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल Bullcoin में। दोस्तों आज की वीडियो हम देखने वाले हैं कि हम wazirx में चार्ट को कैसे देख सकते हैं एंड सबसे बड़ी बात, हम चार्ट में Indicator कैसे लगा सकते हैं। तो हम चार्ट में Indicator लगाना भी सीखेंगे और उसे हटाना भी आज सीखने वाले हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ ये चार्ट लगा हुआ है, यहाँ बॉलिंजर बैंड लगा हुआ है, यहाँ आरएसआई लगा हुआ है। तो आप कैसे, अगर आप अपना मनपसंद का कोई Indicator लगाना चाहते हैं तो उसे कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो में। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं ताकि आपको नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये मैंने चार्ट ओपन कर लिया है, सिंपल चार्ट है। अगर आप अपने ऐप को अपडेट करेंगे तो इस तरीके से चार्ट ओपन होके आएगा। अगर आप किसी भी क्रिप्टो का चार्ट देखेंगे, चाहे आप कोई भी कॉइन ले लीजिए, तो ये एरिया वाला चार्ट है, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें इसे कैंडल स्टिक पैटर्न में चेंज करना है। तो कैंडल स्टिक के लिए हमें क्या करना है, यहाँ आप देखेंगे ये जो ऑप्शन नज़र आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, बट हमें कैंडल वाला चार्ट देखना है। कैंडल पे हमें क्लिक कर लेना है। तो कैंडल पे क्लिक करते ही इस टाइप से ये ओपन होके आ जाएगा। आप यहाँ देखेंगे तो जैसे मैं इसे बड़ा करता हूँ तो इसकी ये एक कैंडल है, ये दूसरी कैंडल है, एक ग्रीन है, एक रेड है। ग्रीन वाली जो है वो आपकी बुलिश कैंडल है, बुलिश, और जो रेड वाली कैंडल है वो आपकी बेयरिश कैंडल है। ये तो दो डिफरेंट कैंडल्स हो गई। और यहाँ आप देखते हैं एक टाइम फ्रेम होता है यहाँ पर, जो ये लिखा है वन एच, वन एच का मतलब एक आवर्स की कैंडल है, एक घंटे की कैंडल। तो जब एक घंटे एक घंटे में जितना भी ये अप एंड डाउन करेगा उसकी ये कैंडल ये शो कर रही है कि एक घंटे में ये कहाँ गया है, दूसरे घंटे में कहाँ गया है, तीसरे घंटे में। तो एक कैंडल एक घंटे की कैंडल को दर्शाती है। अगर हम चाहते हैं कि हम इसे चेंज कर लें तो आपको यहाँ क्लिक करना है, देन आप यहाँ जाके टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हैं। टाइम फ्रेम आपको वन मिनट, फाइव मिनट, पंद्रह मिनट और भी ये अलग-अलग टाइम फ्रेम में आपको शो होता है। आप चाहें तो एक डे की भी कैंडल लगा सकते हैं यहाँ से, पर फिलहाल के लिए हम यहाँ पे चार घंटे की कैंडल लगाते हैं। तो देखते हैं कैसा आता है। ये इस टाइप से चेंज हो गया है, ठीक है। और छोटा करना है तो आपको क्या करना है, इसे इस तरीके से स्क्वीज करना है तो ये अप डाउन बड़ा छोटा बड़ा हो जाता है।
मैं अभी आपको मोबाइल की स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, तो दो उंगलियों से आपको टच स्क्रीन करके ऐसे छोटा बड़ा कर लेना है। और अब हम देखते हैं indicators को लगाना। आप यहाँ देखेंगे एक आपको फंक्शन वाला ऑप्शन आपको नज़र आएगा, एफ एक्स वाला। तो एफ एक्स में आप फंक्शंस मिलते हैं, indicators आप वहाँ से लगा सकते हैं। तो जैसे भी आपको कोई भी अपना मनपसंद का Indicator लगाना है, चाहे वो वॉल्यूम वाला हो, चाहे आपका आर एस आई हो, चाहे आपका बॉलिंजर बैंड हो, चाहे एम ए सी डी हो, चाहे मूविंग एवरेज हो, तो कोई भी indicators या और भी कोई indicators हो जो आपको लगाना है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से लगा सकते हैं। लगाना कैसे है, उसे रिमूव कैसे करना है, कैसे चेंज करना है, वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम लगा के देखते हैं, इसमें ई एम ए लगाते हैं। तो E M A moving average लगाते हैं। तो यहाँ हम एफ एक्स पे जाएंगे, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। चाहे तो आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं, नहीं तो आपको अगर पता है तो आप यहाँ से लिख के इसे सर्च कर सकते हैं। तो जैसे मैं लिखता हूँ मूविंग एवरेज, तो यहाँ पे भी अलग-अलग टाइप के आ जाते हैं। तो यहाँ हम ये मूविंग एवरेज कहाँ है, ये वाला जो है, हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये हमारा मूविंग एवरेज लग जाता है। तो आप ये जो ब्लू वाली लाइन है ये हमारी मूविंग एवरेज को दर्शाती है। और अगर हमें दूसरा कुछ लगाना है, जैसे आर एस आई लगाना है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स का, तो इसका भी लिए हमें सर्च करना है और आर एस आई ऐसे लिखना है। तो यहाँ से आगे रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स ये आपका आ चुका है। यहाँ से आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये लग जाएगा और आपको यहाँ से ये क्रॉस कर देना है। जैसे ही आप यहाँ से क्रॉस करेंगे तो आप यहाँ नीचे की तरफ देखेंगे ये हमारा आर एस आई नीचे शो कर रहा है। बेसिकली आर एस आई आपको ये दर्शाता है कि अभी जो कैंडल पैटर्न बना हुआ है या जो भी कोई क्रिप्टो है वो ओवरसोल्ड में है, ओवर बाइंग में है या बाइंग तरफ है, किस तरफ जा रहा है। जैसे कि अगर ये एट सेवेंटी से ऊपर है तो ये ओवरसोल्ड में चला जाता है। इसके लिए अलग, अलग से डिटेल वीडियो बन सकती है, बट मैं खाली आपको indicators लगाना बता रहा हूँ। तो हमने अभी दो indicators लगा के देख चुके हैं, एक मूविंग एवरेज, एक आर एस आई। एंड अगर आपको और भी लगाने हैं, जैसे हम बॉलिंजर बैंड लगाना चाहते हैं तो बॉलिंजर बैंड हम लिख लेते हैं, बॉलिंजर, ठीक है, ये आ चुका है यहाँ पे। तो सेम इसे सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ क्रॉस वाले बटन से आप हटाएंगे तो ये हट जाएगा। आप यहाँ देखेंगे ये बॉलिंजर बैंड है। जैसे हम इस पर एक ऐसे क्लिक करेंगे तो ये आपको दर्शा भी रहा है, ये जो डॉट्स हैं, ये जो लाइन है इसकी आउटर रेंज है ये वाली, और इसकी ये मिडिल वाली लाइन है ये वाली ब्लू कलर की, और जो एरिया है ये बॉलिंजर बैंड का एरिया है इतना। तो इस तरीके से हम अब बॉलिंजर बैंड भी इसमें लगा सकते हैं।
ये हमने बॉलिंजर बैंड भी लगा लिया है। और भी कोई अगर आपको लगाना है तो उसमें भी आप वो लगा सकते हैं, जैसे एम ए सी डी अगर लगाना है, एम ए सी डी, ये हमारा एम ए सी डी भी लग चुका है। आप यहाँ नीचे देखेंगे एम ए सी डी आ गया, आर एस आई आ गया, बॉलिंजर बैंड आ गया। तो इस तरीके से आप चार्ट लगा सकते हैं, indicators लगा सकते हैं। फिर आपको चार्ट ट्रेडिंग करनी है, देन आप कोई भी क्रिप्टो को बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो ये सिंपल था कि indicators कैसे लगाने हैं। अगर आपको चेंज करना है कोई Indicator या हटाना है तो आप कैसे हटा सकते हैं उसे, वो देख लेते हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं यहाँ से एम ए सी डी जो है एम ए सी डी हटा दूँ, तो एम ए सी डी हटाने के लिए आपको क्या करना है, ये जो एम ए सी डी आप जो लिखा हुआ नज़र आ रहा है यहाँ इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक होगा तो ये इस तरीके से सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ आपको तीन डॉट्स जो नज़र आ रहे हैं, तीन डॉट्स पे क्लिक करना है। यहाँ से आप इसकी सेटिंग भी कर सकते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं हाइड, ये हाइड भी हो जाएगा। अगर रिमूव करना है तो यहाँ से रिमूव हो जाएगा, कॉपी करना है तो कॉपी हो जाएगा, पिन टू स्केल करना है तो स्केल भी इसका चेंज हो जाएगा। और भी बहुत कुछ चीज़ें हैं जो पूरी डिटेल में है, पर खाली हम इसे अब रिमूव करना सीखने वाले हैं। तो यहाँ से आप रिमूव कर सकते हैं। रिमूव पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखिए एम ए सी डी यहाँ से हट चुका है। ऐसे ही हम आर एस आई को हटाना के देखते हैं। तो आर एस आई को हमें हटाना है तो आर एस आई पे हम क्लिक करेंगे, देन थ्री डॉट्स पे हमें जाना है। थ्री डॉट्स के बाद सेम वही आते हैं, तो आपको यहाँ से रिमूव कर देना है। तो रिमूव पे हम क्लिक करते हैं, देन आप देखेंगे अब चार्ट पूरी विंडो पे ये शो हो रहा है यहाँ पर। और ऐसे ही अगर आपको इसमें से हटाना है अलग से, जैसे ये बॉलिंजर बैंड है या मूविंग एवरेज है, तो मूविंग एवरेज हटा के देखते हैं इसको। तो इसके लिए हमें इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ये थ्री डॉट्स आ रहे हैं, उस पर क्लिक करना है, देन रिमूव कर देना है। तो ये हमारा मूविंग एवरेज भी हट चुका है। खाली यहाँ बॉलिंजर बैंड अभी लगा हुआ है ये। और अगर आपको बॉलिंजर बैंड भी हटाना है तो मैं आपको हटा के दिखा देता हूँ, सेम ऐसे ही रिमूव। तो खाली अब सिंपल कैंडल स्टिक चार्ट है, और कैंडल स्टिक चार्ट में आप यहाँ देखेंगे इस तरफ जो है ये खाली प्राइस को शो कर रहा है यहाँ से, और ये हमारा इधर टाइम फ्रेम है। तो सिंपल चार्ट है, बहुत ही अच्छा चार्ट है, ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है। तो इस तरीके से आप यूज़ करके किसी भी indicators को आप अपनी एक्यूरेसी बढ़ा सकते हैं। ये हमने बॉलिंजर बैंड लगा लिया। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आपके काम आई हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना ना भूलें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।